बहुत समय पहले शैतानपुर में नैना और सुनैना नाम की दो सौतेली चुड़ैल बहनें रहती थी। नैना बहुत ही गोरी और खूबसूरत थी। वही दूसरी तरफ़ सुनैना एकदम कोयले की तरह काली थी। साथ ही उसकी शक्ल बहुत ज़्यादा बदसूरत और डरावनी थी। सुनैना चुड़ैल हमेशा नैना पर रोब जमाकर उसे अपने सारे काम करवाती थी। वही दूसरी तरफ़ नैना चुड़ैल सीधी और सरल स्वभाव की थी। वो चुड़ैलों के कॉलेज में पढ़ाई करती थी, साथ ही हमेशा अच्छी चुड़ैलों की संगत में रहती थी। लेकिन सुनैना इसके ठीक उल्टा हमेशा बुरे चुड़ैलों की संगत में रहती थी। साथ ही उसे शराब पीने के साथ साथ भी कई तरह की बुरी लत लग चुकी थी। फिर कुछ दिनों बाद रानी चुड़ैल अपने बेटे की शादी करवाना चाहती थी। मैं एक होनहार और समझदार चुड़ैल को अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। इसके लिए मुझे शैतानपुर की चुड़ैलों की प्रतियोगिता करवानी होगी। जो भी चुड़ैल प्रतियोगिता में जीतेगी, मैं उसे अपनी बहू बनाऊँगी। फिर अगले दिन रानी चुड़ैल पूरे शैतानपुर में ऐलान करवा देती है कि जो भी चुड़ैल उसकी परीक्षा में पास होगी, वो उसकी शादी अपने बेटे से करवा देगी। ये सुनते ही शैतानपुर की सारी चुड़ैलें खुशी से उछल पड़ती हैं और राजकुमार से शादी करके महल में रहने का सपना देखने लगती हैं। वहीं दूसरी तरफ़ नैना और सुनैना का भी यही हाल था। फिर प्रतियोगिता वाले दिन दूसरी चुड़ैलों के साथ साथ दोनों बहनें भी महल में पहुँच जाती हैं। उसके बाद रानी चुड़ैल सभी चुड़ैलों से तरह तरह के सवाल जवाब करने लगती है। नैना चुड़ैल बहुत ही होशियार थी। वो रानी चुड़ैलों के सभी सवालों का बिल्कुल ठीक जवाब देती है। नैना चुड़ैल की बुद्धिमानी से रानी चुड़ैल बहुत प्रभावित होती है। देखो, मुझे और मेरे बेटे को रोज स्वादिष्ट खाना खाने की आदत है, इसीलिए तुम में से जो भी चुड़ैल सबसे स्वादिष्ट खाना बनाएगी, मैं उसे अपने बेटे की शादी करवाऊँगी। फिर सभी चुड़ैलों को खाना बनाने का सारा सामान दिया जाता है और वो सभी खाने बनाने में जुट जाती हैं। लेकिन नैना चुड़ैल बाकी चुड़ैलों के मुकाबले कम समय में तरह तरह के स्वादिष्ट व्यंजन तैयार कर देती है। नैना चुड़ैल का बनाया हुआ खाना खाते ही रानी चुड़ैल और उसका बेटा दोनों खुश हो जाते हैं। अरे वाह, तुमने तो बहुत ही लाजवाब खाना बनाया है। बाकी चुड़ैलों का बनाया हुआ खाना कुछ खास नहीं था, लेकिन तुम्हारे खाने की तो बात ही अलग है।
हाँ माँ, तुमने बिल्कुल सही कहा, इतना स्वादिष्ट खाना तो मैंने कभी नहीं खाया। मैं इसी चुड़ैल से शादी करूँगा।
ये सुनकर नैना चुड़ैल खुशी से उछल पड़ती है। फिर वहां मौजूद दूसरी चुड़ैलें नैना चुड़ैल को बधाई देने लगती हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ नैना चुड़ैल की शादी राजकुमार से तय हो जाती है। सुनैना चुड़ैल जलकर राख हो जाती है। उसके बाद वो नैना चुड़ैल को भला बुरा कहते हुए वहां से चली जाती है। नैना की किस्मत तो बहुत ही बुलंद है। राजकुमार से शादी करने के बाद वो महल में रानी बनकर राज करेगी और मुझे इसी टूटी फूटे घर में रहना पड़ेगा। नहीं नहीं, मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा। मुझे कोई चक्कर चलाकर राजकुमार से शादी करनी ही होगी। उसके बाद सुनैना चुड़ैल एक जादूगरनी के पास पहुंच जाती है। सुनो जादूगरनी, मैंने सुना है तुम बहुत शक्तिशाली हो, इसीलिए मैं तुम्हारे पास मदद मांगने आई हूँ। तुम अपनी जादुई शक्ति से मुझे मेरी बहन की तरह बना दो। ये रही मेरी बहन की तस्वीर। इतना कहकर सुनैना चुड़ैल नैना चुड़ैल की तस्वीर जादूगरनी को दे देती है। अरे ये तो वही है जिसकी शादी रानी चुड़ैल के बेटे से होने वाली है। इसका मतलब तू धोखेबाजी करके इसकी जगह राजकुमार से शादी करके महल की रानी बनना चाहती है। मैं तुझ जैसी धोखेबाज की मदद नहीं करूंगी, चल भाग यहाँ से। जादूगरनी की बात सुनकर सुनैना चुड़ैल को बहुत गुस्सा आता है और वो उसी वक्त जादूगरनी पर हमला कर देती है। देखते ही देखते सुनैना चुड़ैल जादूगरनी को जान से मार देती है। उसकी जादुई छड़ी लेकर अपने घर चली जाती है। अरे सुनैना, तुम्हारे पास इतनी चमकदार छड़ी कहाँ से आई? ये तो बहुत ही खास तरह की छड़ी लगती है। हाँ, ये एक जादुई छड़ी है। अब इसकी मदद से मैं अपना चेहरा तेरे चेहरे से बदल लूंगी। उसके बाद सब मुझे नैना चुड़ैल समझेंगे और मैं राजकुमार से शादी करके महल की रानी बन जाऊंगी। अरे ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा कि तुम अपने फायदे के लिए इस हद तक गिर सकती हो। बकवास बंद कर, मैं तो ऐसी ही हूँ। मुझे सिर्फ अपना फायदा दिखाई देता है। उसके लिए मैं किसी को भी धोखा दे सकती हूँ। ठहर जा, मैं अभी तुझे अपना कमाल दिखाती हूँ। सुन जादुई छड़ी, मेरा चेहरा मेरी बहन के चेहरे से बदल दे। इतना कहकर सुनैना जादुई छड़ी घुमाने लगती है और अगले ही पल छड़ी से एक रोशनी निकलती है, जिससे सुनैना चुड़ैल की एक मुर्गी के रूप में बदल जाती है। अपने आप को मुर्गी बनता देख सुनैना चुड़ैल जोर जोर से रोने लगती है।
नहीं नहीं, अब तेरी कोई मदद नहीं करूंगी मैं। तुझे बिल्कुल सही सजा मिली है। इस तरह सुनैना चुड़ैल हमेशा के लिए मुर्गी बनकर जंगल में भटकने लगती है। फिर कुछ दिनों बाद नैना चुड़ैल की शादी रानी चुड़ैल के बेटे से हो जाती है और वो रानी बनकर महल में राज करने लगती है। शारदापुर नाम के गांव में राधिका नाम की एक अनाथ लड़की रहती थी। राधिका सड़कों पर कचरा चुनने का काम करती थी, इसी से उसका गुजारा चलता था। लेकिन राधिका जब भी दूसरी लड़कियों को स्कूल जाते हुए देखती तो उसे अपनी बुरी किस्मत पर बहुत अफसोस होता। ये सब लड़कियां कितनी किस्मत वाली हैं जो इन्हें स्कूल में जाकर पढ़ने का मौका मिल रहा है, और एक मैं हूँ सारा दिन कचरा उठाने का काम करती हूँ। लेकिन अब चाहे कुछ भी हो जाए, मैं खूब मेहनत करूँगी और पैसे इकट्ठे करके स्कूल में एडमिशन लूँगी। फिर कई महीनों की मेहनत के बाद राधिका कुछ पैसे जमा कर लेती है और एक स्कूल में एडमिशन करने पहुंच जाती है। तू सड़कों पर कचरा चुनने वाली एक भिखारन है। तूने सोच भी कैसे लिया कि तू मेरे स्कूल में एडमिशन ले लेगी? मेरे स्कूल में एडमिशन के लिए एक लाख रुपए भरने पड़ते हैं। बोल, तेरे पास इतने पैसे हैं क्या? ये सुनकर राधिका की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। हे भगवान, एक लाख रुपए! मैडम, मैं इतने पैसे कहाँ से लाऊंगी? लेकिन मेरा पढ़ने का बहुत मन है, दया करके आप मुझे अपने स्कूल में एडमिशन दे दीजिए। देख, मैंने ये स्कूल पैसे कमाने के लिए खोला है, समाज सेवा करने के लिए नहीं। चल निकल जा यहाँ से और दोबारा यहाँ आने की हिम्मत मत करना। लेकिन राधिका नहीं मानती और प्रिंसिपल के पैरों पर गिरकर गिड़गिड़ाने लगती है। ये देख प्रिंसिपल को बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी छड़ी उठाकर राधिका को मारने लगती है। उसके बाद प्रिंसिपल राधिका को धक्का देकर सड़क पर गिरा देती है। चल भाग यहाँ से, दोबारा मेरे स्कूल के आसपास भी दिखाई दी तो मैं तेरी दोनों टांगे तोड़ दूंगी, समझ गई ना तू? राधिका की इस हालत पर उसी स्कूल में पढ़ने वाली अमीर लड़कियां हंसते हुए उसका मजाक उड़ाने लगती हैं। ये सब देख राधिका को बहुत बुरा लगता है और वो रोते हुए वहां से चली जाती है। चलते चलते राधिका एक पेड़ के पास पहुंचती है। उस पेड़ के नीचे बैठकर अपने हालातों पर अफसोस करने लगती है। तभी पेड़ के ऊपर बैठी दो चुड़ैल बहनें राधिका की सारी बातें सुन लेती हैं। अरे ये बेचारी लड़की तो पढ़ना लिखना चाहती है, लेकिन अपनी गरीबी की वजह से ये स्कूल में एडमिशन नहीं ले पा रही। हाँ, इसकी हालत देखकर मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। चल इसे अपने स्कूल में एडमिशन दिलवा देते हैं।
उसके बाद वो दोनों चुड़ैल राधिका के पास पहुंचकर उसे चुड़ैलों के स्कूल के बारे में सब बता देते हैं। चुड़ैलों के स्कूल के बारे में सुनकर राधिका बहुत खुश होती है। उसके बाद वो दोनों चुड़ैल राधिका को अपने भूतिया स्कूल में ले जाती हैं और वहाँ उसका एडमिशन करवा देती हैं। फिर राधिका को एक सोने का बैग दिया जाता है। उस बैग के अंदर मौजूद सभी किताबें और पेंसिल सोने की बनी हुई थी। हमारे स्कूल में तुम्हें रोज मुफ्त का खाना मिलेगा और साथ ही रोज नए कपड़े भी मिलेंगे। ये देख राधिका की खुशी का ठिकाना नहीं रहता और वो मन लगाकर वहाँ पढ़ाई करने लगती है। इसी तरह एक दिन राधिका स्कूल के लिए निकल रही थी कि तभी रास्ते में अनामिका नाम की एक लड़की उसे रोक लेती है। क्यों री, राधिका कहाँ जा रही है? इतने दिन हो गए तू मेरे घर पर कचरा उठाने नहीं आई। चल जल्दी से मेरे घर पर चल, वहाँ बहुत सारा कचरा जमा है। अब मैं कचरा उठाने का काम नहीं करती, मैं अपनी पढ़ाई करने स्कूल जा रही हूँ। अरे तू तो कचरा उठाने वाली एक भिखारी है, स्कूल में एडमिशन करने के लिए तेरे पास पैसे कहाँ से आए? तभी अनामिका की नजर राधिका के सोने के बैग पर पड़ती है। अरे ये बैग तो सोने का बना है, तेरे पास ये बैग कहाँ से आया? जरूर तूने इसे कहीं से चुराया है ना, इसे मुझे दे। इतना कहकर अनामिका राधिका से उसका बैग छीन लेती है। अरे वाह, इसके अंदर तो सोने की किताबें और सोने की पेंसिल है, अब ये बैग ले जाकर मैं बाजार में बेच दूंगी। राधिका अनामिका से अपना बैग छीनने की कोशिश करती है, लेकिन अनामिका अपने पर्स से चाकू निकालकर राधिका पर हमला करके उसे बुरी तरह घायल कर देती है। बेचारी राधिका खून से लथपथ सड़क पर गिर जाती है। ये देख अनामिका बहुत खुश होती है, लेकिन तभी वहां दोनों चुड़ैल बहनें आ जाती हैं। वो दोनों अनामिका को पकड़कर उसकी खूब पिटाई करती हैं। मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई, मुझे मत मारो, मुझे माफ कर दो।
नहीं नहीं, हम तुझे नहीं छोड़ेंगे, तेरे जैसी बुरी लड़की को सजा मिलनी ही चाहिए।
उसके बाद दोनों बहनें अपनी जादुई शक्ति से अनामिका को एक झाड़ू के रूप में बदलकर उसे कचरे के ढेर में फेंक देते हैं। अब तू छह महीने तक इसी तरह झाड़ू बनकर सड़क पर पड़ी रहेगी। इस तरह अनामिका को उसके किए की सजा मिल जाती है। फिर उस दिन के बाद से राधिका के जीवन में कभी कोई परेशानी नहीं आती और वो चुड़ैलों के स्कूल में पढ़ते हुए हंसी खुशी अपना जीवन जीने लगती है। कानपुर नाम के गांव में सोनाली नाम की एक गरीब लड़की अपने अपाहिज माँ के साथ रहती थी। सोनाली मेहनत मजदूरी करके अपना और अपनी माँ का पेट पालती थी।
फिर एक दिन अचानक सोनाली की माँ की तबीयत बहुत खराब हो जाती है। डॉक्टर सोनाली को ढेर सारी दवाइयाँ लिखकर देता है। सोनाली उसी वक्त दुकान से सारी दवाइयाँ खरीद कर ले आती है। बेटी, लगता है अब मेरा अंतिम समय आ चुका है, मैं नहीं बचने वाली, इसीलिए तू मेरी दवाइयों के पीछे पैसे मत बर्बाद कर। ये पैसे तू अपने लिए रख, भविष्य में तेरे काम आएंगे। नहीं माँ, ऐसी बातें मत करो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। मैं दिन रात दुगनी मेहनत करूंगी और तुम्हें पूरी तरह ठीक करके ही रहूंगी। फिर अगले दिन से सोनाली दिन के साथ साथ रात में भी काम करना शुरू कर देती है। हे भगवान, मुझे इतनी शक्ति दे के मैं खूब मेहनत कर सकूं ताकि मैं ढेर सारे पैसे कमाकर अपनी माँ की अच्छी तरह इलाज करवा सकूं। बेचारी सोनाली दिन रात मजदूरी करना शुरू कर देती है। इस तरह एक दिन सोनाली अपनी मजदूरी के पैसे लेकर घर लौट रही थी, तभी अचानक रास्ते में उसे गांव की कुछ लड़कियां रोक लेती हैं। आज तुझे तेरी मजदूरी मिली है ना, चल सारे पैसे हमारे हवाले कर दे। देखो, मैं अच्छी तरह जानती हूँ तुम सब शराब पीने वाली बिगड़ी हुई लड़कियां हो, इसीलिए चुपचाप मेरा रास्ता छोड़ दो वरना ठीक नहीं होगा। अरे ये तो हमसे जरा भी नहीं डर रही, उल्टा हमें ही धमकी दे रही है। चलो मिलकर इसकी पिटाई करते हैं। उसके बाद सभी लड़कियां मिलकर सोनाली को मारने लगती हैं। सोनाली उनसे लड़ने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो सभी लड़कियां तादाद में ज्यादा थीं। थोड़ी ही देर में सोनाली बुरी तरह घायल होकर जमीन पर गिर जाती है। ये देख सभी लड़कियां जोर-जोर से हंसने लगती हैं। तू तो बड़ी-बड़ी बातें कर रही थी ना, चलो टब। अरे इससे बकवास करके बेकार में टाइम बर्बाद मत करो, जल्दी से इसके पैसे छीन कर यहाँ से निकल चलते हैं। नहीं नहीं, मेरे पैसे मत लो, मैंने ये पैसे बड़ी मेहनत करके जमा किए हैं, इससे मुझे अपनी माँ का इलाज करवाना है। लेकिन वो सभी लड़कियां बहुत बुरी थी, उन्हें सोनाली पर जरा भी तरस नहीं आता। फिर वो सभी सोनाली के सारे पैसे छीन लेते हैं। उसके बाद सभी लड़कियां सोनाली को ले जाकर एक नदी में फेंक कर वहां से भाग जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ उस नदी में नाव चला रही विनीता नाम की लड़की सोनाली को बचा लेती है। अरे ये लड़की तो बेहोश हो गई है, लगता है इसे माँ के पास ले जाना पड़ेगा। विनीता एक जादूगरनी की बेटी थी, वो सोनाली को अपने घर ले जाती है। विनीता का घर एक बहुत बड़ी शिमला मिर्च से बना हुआ था। विनीता की माँ फौरन सोनाली को एक जादुई दवाई खिलाकर उसे होश में ले आती है। होश में आने के बाद सोनाली विनीता और उसकी माँ को अपनी दुख भरी जिंदगी की सारी दास्तां सुना देती है।
तुम चिंता मत करो, हम दोनों तुम्हारी मदद करेंगे। ये हमारा शिमला मिर्च से बना हुआ घर जादुई घर है। तुम हमारे घर से अपनी एक इच्छा मांग सकती हो। ये सुनकर सोनाली खुश हो जाती है। मैं अपनी माँ का इलाज करवाकर उसके साथ सुकून से अपनी जिंदगी जीना चाहती हूँ। अच्छा ठीक है, ये घर अभी तुम्हारी इच्छा पूरी कर देगा। फिर अगले ही पल सोनाली के ऊपर से ढेर सारे नोटों की बारिश होने लगती है। देखते ही देखते वहाँ नोटों का ढेर लग जाता है। उसके बाद सोनाली उन सभी नोटों को उठाकर अपने घर ले जाती है। उसके बाद सोनाली एक बड़े अस्पताल में अपनी माँ का इलाज करवाकर उसे पूरी तरह स्वस्थ कर देती है। दूसरी तरफ सोनाली अपने पुराने घर को तोड़कर वहाँ एक बहुत ही सुंदर घर बनवा लेती है। इस तरह सोनाली की जिंदगी पूरी तरह बदल जाती है और वो अमीर बनकर अपनी माँ के साथ साथ खुशी से रहने लगती है। लेकिन फिर एक दिन गांव की बुरी लड़कियों को सोनाली के बारे में सब पता चल जाता है। फिर एक रात वो सभी सोनाली के घर पहुंच जाते हैं। सच सच बताना, तेरे पास इतनी सारी दौलत कहाँ से आई? देख, अगर तूने सच नहीं बताया तो हम सब तेरी माँ को जान से मार देंगे। अपनी माँ को खतरे में देख सोनाली सभी लड़कियों को जादुई शिमला मिर्च घर के बारे में सब बता देती है। फिर वो सभी लड़कियां जादुई शिमला मिर्च के घर के पास पहुंच जाते हैं। उन सबको देख विनीता और उसकी माँ दोनों चौंक जाते हैं। हमें ढेर सारे सोने के सिक्के चाहिए, जल्दी से अपने घर से कहो कि ये हमें ढेर सारे सोने के सिक्के दे, वरना तुम दोनों जिंदा नहीं बचोगी। लेकिन अगले ही पल उन सभी लड़कियों के ऊपर बिजली गिरने लगती है। मर गई रे, कोई बचाओ मुझे, अरे कोई मेरी मदद करो। ये, ये घर तो खतरनाक है, यहाँ से भागो वरना ये हमारी जान ले लेगा। उसके बाद सभी लड़कियां घबराकर वहां से भागने लगती हैं, लेकिन वो जादुई घर सभी को बिल्ली के रूप में बदल देता है। ये देख विनीता और उसकी माँ दोनों खुश होती हैं। इस तरह उन सभी लालची लड़कियों को उनके किए की सजा मिल जाती है और वो सभी बिल्ली के रूप में भटकने लगते हैं।